अच्छा चिंटू, चलो आज पहेली का खेल खेलते हैं। मैं तुमसे कुछ पहेली पूछता हूँ, ठीक है? चलो, पहली पहेली, काला घोड़ा सफ़ेद सवारी, एक के बाद एक की बारी। काला घोड़ा सफ़ेद सवारी, एक के बाद एक की बारी, बताओ क्या है? हम्म, काला घोड़ा सफ़ेद सवारी, एक के बाद एक की बारी, माँ बनाती है रोटी तवा में। ओ अच्छा सर, तावा और रोटी, क्योंकि तावा काला होता है और रोटियाँ सफ़ेद होती हैं और बारी बारी से माँ उसे तवे पर रखती हैं पकने के लिए, है कि नहीं सर? यस यस, बिल्कुल सही जवाब, तवा और रोटी ही है इसका सही आंसर। चलो दूसरी पहेली पूछता हूँ, ठीक है? हम्म ऊपर खुरदरा भीतर रसगुल्ला, ऊपर खुरदरा भीतर रसगुल्ला, इसका नाम बताओ तो बन जाओगे नसरुद्दीन मुल्ला। हम्म, ऊपर खुरदरा भीतर रसगुल्ला, इसका नाम बताऊँगा तो बन जाऊँगा नसरुद्दीन मुल्ला। हम्म, यस सर, लीची। बाहर से खुरदरा खुरदरा होता है और अंदर रसगुल्ला मलाई जैसा होता है, सफ़ेद, है कि नहीं sir? Yes yes, of course, absolutely right. चलो अगली पहेली को संभालो। कटोरे पर कटोरा बेटा बाप से भी गोरा, कटोरे पर कटोरा बेटा बाप से भी गोरा, बोलो क्या है? हम्म, कटोरे पर कटोरा बेटा बाप से भी गोरा, ऐसा कैसे हो गया? बेटा बाप से गोरा कैसे हो गया? माँ गोरी होगी। अच्छा अच्छा। हम्म, सर, केरल के इलाकों में सबसे ज़्यादा नारियल होता है और नारियल अंदर से सफ़ेद गोरा होता है और बाहर में काफ़ी कठोर हार्ड होता है, है कि नहीं सर? <laughs> बिल्कुल सही जवाब चिंटू, तुम तो काफ़ी तेज निकले। Thank you sir, thank you thank you. आज तक तो आपने मुझे बुड़बक ही कहा। वेल, अब अगली पहेली सुनो, ठीक है? हरी थी मन भरी थी, लाख मोती जड़ी थी। हरी थी मन भरी थी, लाख मोती जड़ी थी, राजा जी के खेत में दो शाला ओढ़े खड़ी थी। बताओ।
हरी थी, मन भरी थी, लाख मोती जड़ी थी, और राजा जी के खेत में दो साला ओढ़े खड़ी थी। हम्म, सर भुट्टा भुट्टा, मकई मकई। हाँ, उसमें ढेर सारे मोती होते हैं और वह उसमें दो तीन परतें परतों से वो ढका होता था। हाँ, हाँ, होता है हरा उसमें साल ओढ़ करके, तो बस वही है, उसे हम लोग पका करके खाते हैं। चलो थैंक यू, वेरी गुड, तुमने बिल्कुल सारे पहेली का सही जवाब दिया। चलो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, ठीक है? तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।